जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel N I S online hub में। तो दोस्तों अभी अभी की एक जो है गुड न्यूज़ निकल के आ रही है कि बिहार शिक्षक बहाली जो है फिर से प्रारंभ की जा रही है। उसी को लेकर यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे शिक्षा विभाग की तरफ से एक अधिसूचना यानी एक पत्र जारी किया गया है, आज के डेट में जारी किया गया है। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे थोड़ी ही देर पहले इसको जारी किया गया है, जो कि अशरत फिरोज के द्वारा ये यहाँ पर देख सकते हैं जारी किया गया है। तो क्या है पूरी अपडेट इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो को आप जो है शुरू से अंत तक देखिएगा, चैनल पर नहीं है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में वीडियो के comment बॉक्स में एक अच्छा सा comment कर देना कि ये वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो देखने के बाद। तो दोस्तों ये खुशखबरी ये है कि बिहार सरकार की तरफ से यानी बिहार शिक्षा विभाग की तरफ से लेटर जारी किया गया है। इस लेटर में क्या-क्या बातें लिखी गई है इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि बिहार शिक्षा विभाग अधिसूचना संचिका संख्या विविध ट्वेंटी फाइव ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस, और यहाँ पर देख पा रहे होंगे दिनांक नीचे में दोस्तों मैंने दिनांक जो है दिखा दिया है, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर दिनांक और एक बार मैं दिखा देता हूँ, इकतीस सात दो हज़ार बीस को जारी किया गया है। पहले इसको पढ़ते हैं, उसके बाद मैं एक एक पॉइंट को आपको क्लियरिटी से <clears throat> बताऊंगा। नहीं समझ में आएगा तो आप जो है नीचे में comment कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि यह अधिसूचना माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा सी डब्ल्यू जे सी सड़सठ सड़सठ ऑब्लिक नीरज कुमार एवं अन्य बनाम राज्य सरकार एवं अन्य में दिनांक एक सात दो हज़ार बीस में पारित आदेश के अनुपालन में निर्गत अधिसूचना ज्ञापन सिक्स टू नाइन दिनांक एट सेवन दो हज़ार बीस के क्रम में निर्गत किया जा रहा है। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि ये सी डब्ल्यू जे सी यानी सड़सठ सड़सठ दो हज़ार बीस जो है केस है जो सीटेट दिसंबर वालों के लिए है। और यहाँ पर आपका देखेंगे सेकंड पॉइंट में यहाँ पर लिखा हुआ है कि अधिसूचना सिक्स टू नाइन दिनांक आठ सात दो हज़ार बीस में दिए गए निर्देश के आलोक में दिनांक चौदह सात दो हज़ार बीस तक एनआईएस द्वारा संचालित अठारह माह का सेवाकालीन डीएलएड एवं टीटीसीटी उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का आवेदन प्राप्त करने की प्रक्रिया पूर्ण हो होगी। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि जो ये दोबारा जो चालू किया गया था वो सिर्फ़ एन कैंडिडेट को ही मौका मिला था, जो कि ये प्रक्रिया जो है यानी जो है फॉर्म जो है सबमिट हो गया है, जो भी एन के माध्यम से किए थे, जुलाई पास थे, उसका जो है फॉर्म को सबमिट ले चुका है। लेकिन आगे का जो प्रोसेस है तो उसी को लेकर यहाँ पर एक लेटर जारी किया गया है। और यहाँ पर अगला पॉइंट यहाँ पर देखेंगे, लिखा है कि C W J C number six seven six seven oblique दो हज़ार बीस माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा पारित आदेश के आलोक में नियोजन की प्रक्रिया जारी रखना है, परंतु नियोजन किए जाने पर रोक है। यानी दोस्तों, ये जो है सीटेट दिसंबर वाला मौका को लेकर जो पटना उच्च न्यायालय में याचिका दायर किया गया है तो उस केस में जो है सिर्फ़ लास्ट में आपको जो है अं, अंतिम मतलब ज्वाइनिंग लेटर आपको नियुक्ति पत्र नहीं दिया जाएगा। इसमें यही रोक है, बाद बाकी प्रक्रियाएँ होगी। यहाँ पर देखें, माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा पारित आदेश के आलोक में नियोजन प्रक्रिया जारी रखना है, परंतु नियोजन किए जाने पर रोक है। फिर अगला लिखा है कि सी डब्ल्यू जे सी सड़सठ दो हज़ार बीस में माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा विभागीय आदेश ज्ञापन वन सिक्स डबल सेवन दिनांक सत्रह बारह दो हज़ार पर रोक लगा दी गई है, जो कि जो कि वन टू फाइव में नियोजन वारिकता सूची तैयार करने से संबंधित तदनुसार वर्ग वन टू फाइव में मेधा सूची तैयार नहीं किया जा सकता है। जैसा कि दोस्तों आपको पता है, और एक जो केस है जो डीएलएड की प्राथमिकता पर, तो वहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, अगर उस केस को अगर आप देखते हैं तो वहाँ पर जो अलग अलग जो मेधा सूची निकाला जाएगा तो वो तो बन नहीं पाएगा। यानी कुल मिलाकर आप दोस्तों कह सकते हैं कि ये जो बहाली जो शुरू हुई है, ये जो है सिक्स टू एट के लिए फिर से जो है जो आगे का प्रोसेस है वो जो है चालू रहेगा, लेकिन आपको जो है नियुक्ति पत्र नहीं दिया जाएगा। उसी के संबंध में आप देख पा रहे होंगे शिक्षा विभाग की तरफ से लेटर जारी किया गया है और यहाँ पर लिखा हुआ है कि वारिकता सूची संबंधित जो है तैयार नहीं किया जा सकता। आगे कहना है अगला पॉइंट में कि उपरोक्त स्थिति में मात्र सिक्स टू एट के लिए शिक्षण नियोजन प्रक्रिया अधिसूचना संख्या फोर एट टू दिनांक आठ छः दो हज़ार बीस में अंकित गतिविधि एट जिला द्वारा पंचायत एवं प्रखंड मेधा सूची का अनुमोदन तक प्रक्रिया को माह अगस्त 2020 में पूरा कर लिया जाएगा, परंतु माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा पारित के आलोक में नियुक्ति पत्र निर्गत के करने के सम जो है कार्रवाई नहीं की जाएगी। यानी कहने का मतलब दोस्तों, इस लेटर का कुल मिलाकर जो मतलब निकल रहा है कि आपकी बहाली जो है शुरू होगी, जो प्रोसेस है, लेकिन आपको जो है नियुक्ति पत्र नहीं दिया जाएगा। ये सिर्फ सिक्स टू एट ही चालू होगा और जो और जो है वन टू फाइव नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों आप लोग जानते हैं पटना उच्च न्यायालय में जो सुनवाई है उसी के बाद ही होगा। और ये देख सकते हैं कि बिहार राज्यपाल के आदेश यानी अशरत फिरोज उप सचिव बिहार शिक्षा विभाग के द्वारा ये लेटर जारी किया गया है। और इसमें देख सकते हैं प्रतिलिपि सभी प्रमंडलीय आयुक्त सभी को जो है दिया गया है, जिला पदाधिकारी, उप विकास क्षेत्रीय यानी सभी को जो है ये प्रतिलिपि दिया गया है। आप देख पा रहे होंगे ग्राम मुखिया समिति सभी को दिया गया है। और यहाँ पर आप देखेंगे उप सचिव शिक्षा विभाग पटना इकतीस सात दो हज़ार बीस, यहाँ पर आप देखेंगे प्रतिलिपि राज्य परियोजना निदेशक बिहार परियोजना। और ये आज का और अभी का ये अपडेट निकल के आ रही है, देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर। दोस्तों जैसा कि आपको पता चल गया हो, और एक लेटर जो जारी किया गया था शिक्षा विभाग की तरफ से, वो जो है काउंटर फाइल करने वाली है, यानी जल्द ये बहाली जो है संपूर्ण हो, तो उसी को लेकर महाअधिवक्ता को जो है पत्र लिखा गया है, जो कि बिहार सरकार शिक्षा विभाग की तरफ से जो है जारी किया गया लेटर, और वो जो है काउंटर फाइल, और आज के पेपर में भी आपको पता चल चुका है कि काउंटर फाइल जो होगा वो अगस्त के महीने में होगा। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी और वन टू फाइव के लिए ये दोस्तों जो ये आप देखने को आपको मिल रहा है सब लेटर, ये आप ही लोग का परिणाम है। आप ही लोग ने जो Twitter अभियान चलाया तो ये उसी का असर आपको देखने को यहाँ पर मिल रहा है Twitter अभियान की, के तहत। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और ऐसे ही शिक्षा जगत और बिहार शिक्षक बहाली से संबंधित पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर लेना, ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हर वक्त मिलता रहे। मिलते हैं दोस्तों नए अपडेट में, और अपना ख्याल रखें। कोरोना महामारी में जब ज़रूरत पड़े तभी आप जो है घरों से निकलिए, और अगर निकलते हैं तो सैनिटाइज़र मास्क का आप ख्याल रखें, अपने स्वास्थ्य पर ध्यान रखें। मिलते हैं नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, गुड नाइट।